ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज मैं आपको एकादशी के उपाय बता रहा हूँ। देखो, एकादशी का दिन होता है, बहुत बड़ा दिन होता है। एकादशी के दिन जो व्यक्ति भगवान विष्णु का पूजन करते हैं, भगवान शिव की पूजा करते हैं तथा गौ माता की पूजा करते हैं, उनके सभी मनोरथ पूरे हो जाते हैं। एकादशी के दिन के मैं उपाय बता रहा हूँ, साथ ही एक चीज़ आपको ज़रूर खा लेनी है, इससे आपकी पुत्र धन की मनोकामना पूरी होगी। भगवान के सामने से उठा करके प्रसाद के रूप में आपको एक चीज़ खानी है। देखो, एकादशी के दिन दीपदान का विशेष महत्व होता है, तो पांच जगह कम से कम आपको दीपक जलाने। एक नदी के किनारे, दूसरा देवालय में, तीसरा तुलसी माता के सामने, चौथा भगवान विष्णु के सामने, पांचवा पितृ देवताओं के सामने। ये पांच दीपक आप जलाएंगे, आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। जो व्यक्ति एकादशी के दिन तुलसी माता के सामने दीपक जला के परिक्रमा करते हैं और तुलसी पत्र नीचे गिरे हुए जो तुलसी के पत्ते या पहले से रखे हुए तुलसी के पत्ते हैं, वो भगवान विष्णु को समर्पित करें। इससे माता लक्ष्मी जी प्रसन्न हो जाती हैं, धन और पुत्र प्राप्ति का आशीर्वाद देती हैं। एकादशी के दिन जो व्यक्ति पीपल वृक्ष के नीचे दीपक जला करके कच्चा सूत वहां पर लपेट देते हैं, सात परिक्रमा करते हैं, उनकी प्रत्येक मनोकामना पूरी हो जाती है। एकादशी के दिन भगवान के सामने तुलसी पत्र अर्पण करें। एकादशी के दिन भगवान के सामने केले का फल और बादाम, ये चीज़ें आपको भगवान के सामने अर्पण करनी है। बादाम ना ले तो काजू ले ले आप, यानी मेवाओं में से बादाम या काजू, इनमें से एक चीज़ आपको लेनी है। दो केले लेने हैं और साथ ही तुलसी पत्र भगवान के सामने आपको समर्पित करने हैं। वहीं बैठ कर के ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः मंत्र का जाप करना है। दोस्तों, जाप पूरा होने के बाद में फिर ये तीनों चीज़ें पति पत्नी को मिलकर के खा लेनी है। जिस कामना से आप उपाय करेंगे, जिस कामना से ये चीज़ें प्रसाद खाएंगे, आपकी मनोकामना पूरी होगी। साथ ही एक मिट्टी का कलश आपको ले लेना है, इसमें जल भरना है। अब इस कलश में आपको तुलसी पत्र डाल देना है, तभी आपको वो तुलसी पत्र निकाल के भगवान के सामने रखना है। ये कलश का जल भगवान के सामने रखेंगे और जब व्रत रखा है आपने तो इसी कलश के जल में से लेकर के आपको पानी पीना है। साथ ही इस दिन भगवान शिव का भी अभिषेक करें, आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। जय श्री कृष्ण।